तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं sbi bank की Used Car Loan, जिसको Second Hand Car Loan भी बोला जाता है या pre owned car loan scheme भी बोला जाता है। इसमें अगर आपको किसी पर्सन से या किसी कंपनी के थ्रू आप जो है सेकंड हैंड गाड़ी खरीद रहा हो और उसके लिए लोन ले रहा हो तो लोन जो है sbi bank प्रोवाइड करती है, जिसमें अगर आप रेट ऑफ इंटरेस्ट देखोगे तो pre owned car loan scheme यहाँ पे जो है, जो Second Hand Car Loan जिसको कहा जाता है, तो 11.40 से स्टार्टिंग होती है और 14.90% तक रेट ऑफ इंटरेस्ट जाता है। अब जो रेट ऑफ इंटरेस्ट का डिफरेंस है वो डिपेंड करेगा आपका क्रेडिट स्कोर कितना अच्छा है, उसके हिसाब से रेट ऑफ इंटरेस्ट यहाँ पे तय होता है। अब जो Second Hand Car Loan है उसमें जो है रेट ऑफ इंटरेस्ट थोड़ा सा ज्यादा देखने को मिलेगा। वहीं अगर आप कोई न्यू कार लोन ले रहे हो तो देखिए 8.85% से स्टार्टिंग हो जाती है sbi bank में। फिलहाल बात करते हैं अब यहाँ पे प्रोसेसिंग फीस आपकी कितनी लगती है। प्रोसेसिंग फीस देखिए certified pre owned car loan में लोन अमाउंट का 1.25% जो है प्रोसेसिंग फीस लगती है, जो कि मिनिमम आपकी सैंतीस सौ पचास रुपए प्लस जीएसटी और मैक्सिमम जो है दस हजार रुपए प्लस जीएसटी की आपकी लग सकती है। तो ये देखिए इसकी जो है प्रोसेसिंग फीस और रेट ऑफ इंटरेस्ट है। अब यहाँ पे देखते हैं sbi bank में देखिए काफी सारी कार लोन की स्कीमें चलती है, जैसे न्यू कार लोन स्कीम हो गई। फिलहाल हम इसमें वीडियो में बात करने वाले हैं certified pre owned car loan scheme. जैसे आप इस पे क्लिक करोगे यहाँ पे देखोगे जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रिक्वायर होता है यहाँ से Second Hand Car Loan लेने के लिए मिनिमम एज अप्लाई करने की इक्कीस साल होती है, मैक्सिमम 67 ईयर की एज तक जो आप अपने लोन को चुका सकते हो। मिनिमम इस स्कीम से आप जो है तीन लाख रुपए का लोन ले सकते हो और मैक्सिमम जो है एक करोड़ तक का जो है लोन अमाउंट आप यहाँ से ले सकते हो। अब आपकी जो है इनकम कितनी होनी चाहिए, अगर आप सैलरीड इंडिविजुअल है तो आपकी नेट एनुअल इनकम जो है वो तीन लाख रुपए या उससे ज्यादा की होनी चाहिए। वहीं अगर आप सेल्फ एम्प्लॉयड प्रोफेशनल बिजनेसमैन हो तो आपकी नेट एनुअल इनकम तीन लाख रुपए से तीन लाख रुपए या उससे ज्यादा की होनी चाहिए। इसके अलावा अगर आप एग्रीकल्चर से जुड़े जो है कोई काम करते हो तो उन लोगों को भी लोन प्रोवाइड किया जाता है जिनकी नेट एनुअल इनकम कम से कम चार लाख रुपए या उससे ज्यादा की होनी चाहिए। अब रीपेमेंट टेन्योर कितना होता है कि मतलब जो आप रीपे कितने टाइम के लिए ले, मतलब लोन आप कितने टाइम के लिए ले सकते हो, तो मैक्सिमम आप पाँच साल के लिए ले सकते हो लोन। इसके अलावा जो है आप, आपको जो सेकंड हैंड कार आप खरीद रहे हो, अब वो डिसाइड कैसे करेगी बैंक जो है उस पर कितना आपको लोन प्रोवाइड करेगा। तो जो है यहाँ पे जो भी आप कार खरीद रहे हो उसका जो एक्स शोरूम प्राइस होगा, जब आप, जब उन्होंने कार खरीदी होगी तो जो उसका एक्स शोरूम प्राइस होगा, तो एक्स शोरूम प्राइस का जो है 85% लोन जो है वो sbi bank प्रोवाइड करता है उस कार पे। अब देखते हैं डॉक्यूमेंटेशन। देखिए डॉक्यूमेंटेशन में आपको प्रोफॉर्मा इनवॉइस, एक इनवॉइस होता है गाड़ी का जिसमें उसका एक्चुअल जो है प्राइस, इसका जो है इंश्योरेंस, आरटीओ चार्जेस वगैरह लिखा होगा, और जो है जो उस कार की आरसी बुक होगी और उस कार का जो है मोटर इंश्योरेंस होगा, वो भी आपको जो है देना पड़ेगा बैंक में। बात करें और भी इंफॉर्मेशन की, देखिए यहाँ पे अब जो इनकम इनवॉइस होगा, जब इनकम इनवॉइस प्राइस होगा, जैसे कि अगर आपको कोई मारुति की आप खरीद रहे हो कार तो मारुति ट्रू वैल्यू का आप ले सकते हो, हुंडई की एच प्रॉमिस का होता है, होंडा ऑटो टेरेंस होता है, टाटा एश्योर्ड होता है, महिंद्रा फर्स्ट चॉइस होता है, और भी अदर जो है कार है उनके भी जो है आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी।
जिस कंपनी की भी आपकी कार है, मारुति, हुंडई, टाटा, होंडा, किसी की भी कार हो, तो आप जो है यहाँ से इनकम इनवॉइस जो है जनरेट करा सकते हो। इसके अलावा जो है अगर आप जो है ईएमआई को लेट पेमेंट करते हो तो दो परसेंट पर मंथ के हिसाब से यहाँ पे चार्जेस आपको देने पड़ते हैं। अब हम यहाँ पे जैसे कुछ अदर बैंकों के देखें तो यहाँ पे देख सकते हो sbi में 11.40 से जैसे कि हमने बताया स्टार्टिंग होती है। टाटा कैपिटल जो कि एक एनबीएफसी है जिसमें 14.99 से स्टार्टिंग होती है, एक से पांच साल के लिए लोन ले सकते हो। hdfc bank 13.75 से स्टार्टिंग होती है यहाँ पे Used Car Loan लेने के लिए। इसके अलावा पंजाब नेशनल बैंक जिसमें 9.80 से स्टार्टिंग होती है, एक्सिस बैंक में 13.55% से स्टार्टिंग होती है और महिंद्रा फाइनेंस में भी आपकी 14 से 15% के अराउंड जो है स्टार्टिंग हो जाती है Second hand Car Loan के लिए। अब हम यहाँ पे बात करें, अगर हम यहाँ से पांच लाख रुपए का Second hand Car Loan लेते हैं तो पांच लाख का हमने अमाउंट डाल दिया। रेट ऑफ इंटरेस्ट जो ऑफर किया जा रहा है 11.40 से स्टार्टिंग हो रही, तो हमने मोटा मोटा 12% रेट ऑफ इंटरेस्ट ले लिया। और अगर हम मैक्सिमम पांच साल के लिए लेते हैं, चूंकि Used Car Loan आप मैक्सिमम पांच साल के लिए लोन ले सकते हो, तो पांच लाख का लोन पांच साल के लिए अगर हम लेते हैं, ग्यारह हजार एक सौ बाईस रुपए मेरी ईएमआई बनेगी। टोटल इंटरेस्ट हमको एक लाख सड़सठ हजार तीन सौ तैंतीस रुपए का पे करना पड़ेगा। टोटल पेमेंट हमको करनी होगी छह लाख सड़सठ हजार तीन सौ तैंतीस रुपए की। तो इस तरीके से आप अपने कार लोन का, पर्सनल लोन का और होम लोन का मंथली ईएमआई और टोटल इंटरेस्ट इस ईएमआई कैलकुलेटर पर चेकआउट कर सकते हो। इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। इसके अलावा अगर आपको किसी भी बैंक के लोन्स के ऑफर जानने हो, चाहे वो होम लोन हो, personal loan, car loan, two wheeler loan, education loan, saving account, credit card, तो ऑफर वगैरह के लिंक भी आप इस वेबसाइट पर देख सकते हो। जैसे फिलहाल हम बात कर रहे हैं sbi bank का लोन, तो sbi bank में जो भी कार लोन की स्कीमें चलती हैं उनके लेटेस्ट के रेट ऑफ इंटरेस्ट आप जो है इस जो है यहाँ पे लिंक पे जाके चेकआउट कर सकते हो। इसके अलावा इसके जो है आप अप्लाई करने का प्रोसेस देख सकते हो, एलिजिबिलिटी चेकआउट कर सकते हो, कौन कौन सी स्कीमें चल रही हैं उस उसके देखिए अप्लाई करने का आपको लिंक मिल जाएंगे। और अगर कोई ऑफर बैंक लॉन्च करती है फेस्टिव टाइम में तो ऑफर वगैरह के लिंक भी आप इस वेबसाइट पर चेकआउट कर सकते हो। तो इस वेबसाइट का जो लिंक है वो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, एक बार जाके जरूर चेकआउट करिएगा। तो वीडियो अगर आपको हमारा इन्फॉर्मेटिव लगा होगा, वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और हमें आप कमेंट करके बता सकते हो कि आगे आप किस बैंक के कार लोन के बारे में हमसे इन्फॉर्मेशन लेना चाहते हो। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।